राम राम किसान भाइयों, Tiwariji Ki Life में आपका बहुत बहुत स्वागत है और सभी किसान भाइयों को किसान दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और आज फिर से हम आ गए हैं यहाँ पर श्रीनाथ एग्री ट्रेडर्स और यहाँ पर एक, एक आधुनिक मशीन से आप लोगों को हम मिलवाने वाले हैं, क्योंकि किसान भाई जब भी होता है अपने खेत के लिए जब बोरिंग करवाता है तो कभी-कभी पानी नहीं निकलता है, बहुत सारी समस्याएं आती हैं। तो उस समस्याओं को निदान करने के लिए एक मशीन आई है और उस मशीन से आपको एग्जैक्ट, मतलब एग्जैक्ट तो हंड्रेड परसेंट तो नहीं पर नाइन्टी परसेंट एग्जैक्ट रिजल्ट मिल जाता है। ये पता चल जाता है कि आपको कहाँ पानी मिलने वाला है, कितनी गहराई में पानी मिलने वाला है, कितने, अ, फीट गहरा सोर्स है, कौन-कौन से सोर्स है, तो सब कुछ जानकारी आपको मिलेगी। तो आज हम आपको उस मशीन का लाइव टेस्ट करके बताएंगे, खेत पर चलेंगे और खेत पर उसका हम लाइव डेमो करके बताएंगे और यहाँ के इंजीनियर से भी बात करवाएंगे किस तरीके से वो मशीन काम करती है, वो भी हम समझेंगे। तो चलते हैं खेत पर,
लें, कोई दिक्कत नहीं है।
क्योंकि हमारे दर्शक सर क्या है ग्यारह बजे ही फ़ोन लगा देते हैं।
कोई बात नहीं सर, अवेलेबल होंगे तो ग्यारह बजे भी फ़ोन उठा लेंगे, उसमें क्या दिक्कत है।
<laughs> लेकिन आप लगाए ना यार, क्योंकि हर इंसान की पर्सनल लाइफ होती है।
<laughs> नहीं नहीं, अगर कोई अर्जेंसी है तो उठाते भी है, ऐसा नहीं है कि नहीं करते हैं हाँ।
अच्छा अच्छा, बिल्कुल बिल्कुल। तो चलते हैं हम। तो हम आ गए हैं खेत पर और मशीन का सेटअप हो रहा है, जैसा हम दिखाना चाहेंगे कि भैया पास में आओ दिखाओ। ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से सर ये नेटवर्किंग के लिए शायद यूज़ करता होगा ये।
हाँ, ये फ्रिक्वेंसी भी डालता है।
अच्छा, फ्रीक्वेंसी भी डालता है, वेव निकालता है। और यहाँ पर देखिए सेटअप हो रहा है, तीन दो लग चुके हैं एंटीना, तीसरा अब चौथा, एक बड़ा वाला, तीन छोटे वाले। शायद ये वाईफाई के लिए होगा सर।
हाँ, वाईफाई और ये जो है अपना एक फ्रिक्वेंसी को फेंकता है, एक रिसीव करता है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। तो यहाँ पर हम सेटअप कर रहे हैं, यहाँ पर देखिए सेटअप करना स्टार्ट कर दिया है। और उसके बाद हम पहले इनसे समझेंगे कि किस मेथड से हम यहाँ पे टेस्टिंग करने वाले हैं और क्या मेथड होती है टेस्टिंग करने के लिए और किस तरीके से हम ये मशीन वर्क करती है, वो भी हम जानेंगे यहाँ के अपने इंजीनियर साहब से। तो सर सबसे पहले आप बताइए किस तरीके से काम करती है मशीन।
मशीन सर वही अपना ग्राफिक्स के थ्रू चलती है ये। इसमें जो है फ्रिक्वेंसी ये खेत के जितना रेंज होता है अपना एक दो सौ फीट बाई इसमें का पूरा रेंज ले सकते हैं इसमें।
हम्म, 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 हम्म।
और उसके बाद इसका डेप्थ जो हज़ार फीट जा सकते हैं हम इसमें।
अच्छा अच्छा,
हाँ, तो अभी ये इस प्लॉट को अपन ले रहे हैं उसमें, अभी अपन ने इसको सेट किया है।
हाँ हाँ, हम्म, हम्म,
अभी इसमें जो है इसका हम इस खेत पे सर्वे करेंगे कि इस खेत में पानी का समर है।
हम्म। पानी कहाँ पर है, कहाँ पर है, तो ये अपन, आ, रोटेटरी से सर्च करेंगे, रोटेटरी मेथड।
पहले, पहले रोटरी ही डाल, मेथड डालेंगे।
हाँ हाँ,
रोटरी से ये जिधर पॉइंट ऑफ करेगा उस फिर वहाँ पर मैनुअली चेक करें, चेक करेंगे उस।
फिर वहाँ पे चलेंगे, मैनुअली चेक करेंगे। दो मेथड चलाएंगे अपन, मैनुअली और रोटेटरी, बिल्कुल।
बिल्कुल रोटेट।
तो यहाँ पर हमने सेट कर दिया है।
तो कितना मीटर रेंज ले रहे हो सर यहाँ पे?
यहाँ पर सर वो अपना 500 मीटर का तो फ्रंट रेंज ले रहे हैं और डेप्थ रेंज अभी यहाँ का 200 मीटर का ही रख रहे हैं इसमें।
हम्म। ठीक है ठीक है ठीक है। तो यहाँ पर किसान भाइयों हमने मशीन चालू कर दी है। अब देखिए किस तरीके से ये रोटेट होगी, किस तरीके से वर्क करेगी, और उसके बाद हम रिपोर्ट भी बताएंगे। यहाँ पर देखिए रोटेशन चालू हो गया है। तो सर ये दो तरीके से घूमती होगी, एक क्लॉकवाइज एक एंटी क्लॉकवाइज।
हाँ, पहले ये अभी एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है, जब ये एक पूरा 360 डिग्रीज का अपना राउंड क्लियर कर लेगा फिर उसके बाद ये क्लॉकवाइज घूमना शुरू हुआ।
हम्म कर लेगा क्लॉकवाइज। उसके बाद में जहाँ पे पानी होगा उस डायरेक्शन पे रुक जाएगा।
हाँ, ये क्लॉक क्लॉकवाइज में जब इसको पानी मिलना शुरू होगा, इसका बीपिंग चेंज होना शुरू होगा और जहाँ पानी का सोर्स इसे मिलेगा वहाँ ये लंबी बीप के साथ रुक जाएगा, उस डायरेक्शन में, वो डायरेक्शन में रुकेगा।
हाँ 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 रुक जाएगी और वो डायरेक्शन में रुकेगा। ये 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 अपना एंटीना उस पर्टिकुलर डायरेक्शन में होगा और उसके बाद रिपोर्ट से हमको पता चलेगा कि कितनी दूरी पर पानी है।
बिल्कुल।
फिर वहाँ पर जाएंगे, फिर वहाँ पर हम लोग मैनुअली करेंगे।
मैं मैनुअली उसको वेरीफाई करेंगे उसमें।
बिल्कुल बिल्कुल सर बिल्कुल। तो ये मेथड हमने समझी, काफ़ी अच्छी मेथड है। मतलब दो मेथड, ये दो तरीके तो हमको हर जगह करना ही पड़ेगा।
हाँ, उससे क्या होता है कि हमको रिजल्ट्स ओरिएंटेड हो जाते हैं हमारे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
और क्या होता है कि मान लीजिए किसी किसान का छोटा खेत है, मान लीजिए उसका 10 बीघा का खेत है या 15 बीघा का खेत है, तो ऐसे में हमारे पास पूरा दिन लग जाएगा अगर हम उसको हाथ में लेकर घूमेंगे तो। इसमें रोटरी में क्या है कि हम दो दो सौ फीट्स का अपना जो है एक पूरा रेंज कवर कर सकते हैं, तो कम समय में हम ज़्यादा वर्किंग कर सकते हैं इससे।
बिल्कुल बिल्कुल किसान भाइयों, और देखो क्योंकि काफ़ी अच्छी चीज़ है ये, टेक्नोलॉजी का यूज़ करना चाहिए। क्योंकि सर आपके साथ कभी ऐसी कुछ घटनाएं हुई कि किसानों ने दो तीन बार बोरिंग करवाई हो, उसके बाद आपको बुलाया हो, फिर उनको जाकर एग्जैक्ट पानी मिला हो?
हाँ, अभी मैं गया था, उन्होंने अपने खेत में चार चार सौ फीट के दो बोरिंग्स करा लिए थे और उसके बावजूद भी उनके दोनों जो है पॉइंट्स में पानी नहीं निकला था।
बिल्कुल। नहीं निकला था।
हाँ, क्यों फिर उन्होंने मुझे बुलवाया था और वहाँ जाकर सर्चिंग किया तो उसमें उनके यहाँ जो रेंज था वो साढ़े चार सौ से छः सौ फीट का आ रहा था उसमें।
अच्छा।
और एग्जैक्टली फिर वहाँ जाकर उनको दो एक्स्ट्रा पॉइंट दिए हैं। अभी उनका कोई फ़ोन नहीं आया है कि उन्होंने करवाए या नहीं करवाए।
अच्छा।
हाँ, उन्होंने एक जो करवाया था उसमें भी उनको उन्होंने बोला था कि इसमें टेस्ट करके बताएं। से अभी
इसको पानी मिलेगा वहाँ पर ये मशीन बीप करेगी। देखते हैं किस डायरेक्शन में मशीन बीप करना स्टार्ट करेगी।
ये देखिए, ये बीपिंग स्टार्ट हो गई है, इसी दिशा में पानी है। अब हम इसकी रिपोर्ट जनरेट करेंगे। किसान भाइयों, यहाँ पर रिपोर्ट आ चुकी है, रिपोर्ट का इंतज़ार है। देखते हैं कितनी दूरी पे ये इसका पॉइंट बताता है, पानी का लोकेशन बता ही रहा है। यहाँ से देखते हैं कितनी दूरी पर, उसके बाद फिर हम यहाँ पे मैनुअल प्रोसेस करेंगे और दिखाएंगे किस तरीके से। यहाँ पर रिपोर्ट आ चुकी है, पीडीएफ ओपन किया हमने। तो सर यहाँ पर रिपोर्ट आ चुकी है और
दो सौ मीटर
200 मीटर की रेंज दिखा रहा है। यहाँ से पानी 200 मीटर नीचे है, है ना।
हम्म।
और यहाँ से कितनी दूरी बता रहा है?
यहाँ से तैंतीस, दस मीटर आगे।
10 मीटर आगे चलना पड़ेगा। ठीक है, यहाँ से 10 मीटर आगे चलते हैं। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ से 33 फीट पे आपको लोकेशन बताया है मशीन ने, और 33 फीट का हमने यहाँ पर एक पत्थर, पत्थर क्या मतलब मिट्टी का ढेर रख दिया है। अब हम यहाँ पर दूसरी प्रोसेस करेंगे, मैनुअल प्रोसेस करेंगे। लीनियर की यहाँ आवश्यकता नहीं है, यहाँ मैनुअल करेंगे और मैनुअल हाथों से देखेंगे जो वहाँ पे जाएंगे और पता चल जाएगा आपको कि पानी कहाँ पर है और कितनी गहराई पे है। वैसे तो आन-, उसने बत-, मशीन ने बताया है।
नहीं,
तो देखिए यहाँ पर हमने मैनुअल प्रोसेस स्टार्ट कर दिया है। अब यहाँ पे मशीन रोटेट होगी और आपको यहाँ पे पॉइंट बताएगी, उस पॉइंट पे हमको चलना है। देखिए यहाँ पर, और ये देखिए पॉइंट बताया है। अब इसी पॉइंट दिशा में हमको चलना है, बिल्कुल जहाँ पर होगा, जहाँ पे हमने निशान लगाया है वहाँ तक आपको खुद पहुँचाएगी मशीन। देखिए मशीन उसी दिशा में चल रही है, हम भी उसी दिशा में चल रहे हैं। मशीन जिस दिशा में चल रही है, हम भी उसी दिशा में जा रहे हैं। देखिए यहाँ पर, और बस आने वाला है यहाँ पर पॉइंट, और जैसे ही यहाँ पर पॉइंट आया है वैसे ही मशीन ने घूमना स्टार्ट कर दिया है। ये देखिए, बिल्कुल देखिए यहाँ पर मशीन ने घूमना स्टार्ट कर दिया, मतलब जहाँ पे हमने पत्थर रखा था यहाँ पर मशीन ने घूमना स्टार्ट कर दिया है। अब हम इसको आठ दिशाओं से टेस्ट करेंगे, उसके बाद रिपोर्ट जनरेट करेंगे। तो यहाँ पर ये पत्थर रखा हुआ है, सबसे पहली दिशा में हम लोग गए और उसने देखो मशीन ने फिर से वापस बैक डायरेक्शन में कर दिया है कि भैया पीछे चलो। अब हम वापस से आएंगे उसी जगह, एक जगह हम जा चुके हैं, फर्स्ट यहाँ पर आ गए हैं और यहाँ मशीन देखती है क्या करती है। फिर से हम राइट साइड में जाएंगे, साइड जाएंगे और देखते हैं। फिर से यहाँ पर देखिए मशीन ने बैक कर दिया है कि पीछे जाओ। दो दिशाएं हो चुकी हैं, आठों दिशाओं में हम टेस्ट करने वाले हैं। अब वापस यहाँ पे और इसके बाद आखिरी लास्ट दिशा हम देखते हैं। तो यहाँ पर हम गए, फिर से मशीन ने बोला भैया वापस चलो। अब फिर ध्यान देना, अब जैसे ही एग्जैक्ट पॉइंट पे पहुंचेगी मशीन उसके बाद क्या होगा देखते हैं हम। जैसे ही एग्जैक्ट पॉइंट पे पहुंचेगी मशीन क्या करने वाली है वो आपको पता चलेगा। ये देखिए यहाँ पर देखिए मशीन ने घूमना स्टार्ट कर दिया है, मतलब पानी यहीं पर है, यहीं पर पानी है। अब ये मशीन आपकी क्या करेगी, हम आठों दिशाओं में टेस्टिंग कर ली, अब ये एक रिपोर्ट जनरेट करेगी और उस रिपोर्ट से हमको पता चलेगा कि पानी कैसा निकलने वाला है, खारा पानी है, मीठा पानी है, कितनी दूरी पर है, कितने गहराई पे है और कितने सोर्स है। यहाँ पे ज़रूरी नहीं कि एक ही सोर्स पे पानी हो, शायद कभी डेढ़ सौ फीट पे भी पानी हो, साढ़े तीन सौ पे भी हो, पाँच सौ पे भी हो, सात सौ पे भी हो। तो आपको मशीन एग्जैक्ट बताएगी आपको कितने गहराई पे पानी मिलेगा और पानी कैसा है और कितना पानी है। तो हम उस रिपोर्ट का इंतज़ार कर रहे हैं। आपको जैसे ही रिपोर्ट आएगी हम आपको डिस्प्ले में समझाएंगे उस रिपोर्ट के बारे में कि कितनी गहराई पे पानी है, क्या है। तो बने रहिए Tiwariji Ki Life के साथ में। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो किसान भाइयों आपसे निवेदन है चैनल को सब्सक्राइब कर लें भैया, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लोगों की मदद करें वीडियो भेज के कि यार अगर किसी को भी ये टेस्टिंग करवाना है तो डिस्प्ले पे जो नंबर चल रहा है आप इनसे संपर्क कर सकते हैं। इंदौर में भी आप संपर्क कर सकते हैं, उज्जैन में भी कर सकते हैं। उसके अलावा आपको अभी हम वीडियो के अंत में इनसे नंबर भी पूछेंगे, एड्रेस भी पूछेंगे और इसका प्राइसिंग भी पूछेंगे कि एक बार टेस्टिंग के कितने प्राइस आपको लगेगा, एक बार में आप कितने दूरी पे ये लोग कहाँ कहाँ टेस्टिंग करवाते हैं इसके बारे में भी हम लोग जानेंगे। तो अभी सबसे पहले हम रिपोर्ट देखेंगे, रिपोर्ट का इंतज़ार है, करीब दो से तीन मिनट रिपोर्ट जनरेट होने में समय लगता है, बस रिपोर्ट का इंतज़ार है। उसके बाद आपको डिस्प्ले में हम रिपोर्ट दिखाएंगे।
यहाँ पर रिपोर्ट जनरेट हो चुकी है। बस यहाँ पे हमने इसको डाउनलोड किया, रिपोर्ट डाउनलोड हो चुकी है। अब हमको यहाँ पे पता चलेगा कि कितने दूरी पे पानी है और कैसा पानी है, और वो हम इंजीनियर साहब से समझेंगे सारी चीज़ें कि कहाँ कितनी दूरी पे पानी है, कैसा पानी है और कितने सोर्स मिले हैं, वो सारी चीज़ें हम उनसे जानेंगे। तो यहाँ पर बिल्कुल एग्जैक्ट रिपोर्ट आ गई है, आपको पता चलेगा कितने सोर्स हैं, कितना पानी है और आपको पूरा पता चलने वाला है।
इसमें जो रिपोर्ट आई है वो 127 मीटर पर पहला पॉइंट बता रही है, दूसरा एक मीटर पर बता रही है और तीसरा 203 मीटर पर बता रही है।
सर ज़्यादा सर पानी किस कहाँ पर है?
देखिए तीनों पॉइंट का एक मिक्सर वो होता है, आ, मतलब इसमें मैक्सिमम जो डेप्थ में इंटरनल बता रही है ये ये आपको कम से कम 160 मीटर जाना पड़ेगा।
हाँ हाँ। हम्म हम्म। एक सौ साठ मीटर जाना पड़ेगा, पाँच सौ फुट के लगभग जाना पड़ेगा।
हम्म।
और उसके अलावा सर इसमें पानी कैसा है?
साढ़े पाँच सौ।
साढ़े पाँच सौ,
साढ़े पाँच सौ सर पानी बहुत अच्छा बता रही है, इसमें कम से कम ढाई इंच का पानी बता रही है।
ढाई इंच का पानी बता रही है। और सर मीठा खारा के क्या बता रहा है इसका?
सैलिनिटी थोड़ा सा बढ़ा हुआ है इसका, उसमें पचास परसेंट से थोड़ा ऊपर बता रही है।
अच्छा, मतलब हल्का सा खारा, हल्का सा थोड़ा, हाँ हाँ
मोला जिसको बोलते हैं, थोड़ा मोला पानी निकलता है यहाँ पर अपने,
बिल्कुल मोला पानी ही निकलेगा जैसा रिपोर्ट बता रही है।
वो रिपोर्ट बता रही है।
और दस बीस पर, पाँच परसेंट ऊपर नीचे हो सकता है।
हाँ हाँ, मतलब थोड़ा सा मोला कम ज़्यादा हो सकता है और डेप्थ में भी उतना ही है, पर यहाँ पानी जैसा अभी ये बता रही है मुझे यहाँ चार चार हज़ार नौ सौ एल एम पी बता रही है।
हाँ वो समय के हिसाब से हो जाता है। बिल्कुल बिल्कुल, जैसा डिस्प्ले में आपको दिख रहा है
हम्म, इसमें तो मतलब दो हज़ार एल एम पी का एक इंच पानी माना जाता है, तो वो इस हिसाब से उनपचास सौ एल एम पी मतलब ढाई इंच तक का पानी बता रही है।
ढाई इंच का पानी आपको यहाँ पर मिल जाएगा।
फुल हो गया ढाई इंच।
तो किसान भाइयों, अब हम यहाँ मिला था रोटेटरी से, मेथड से और लीनियर से यहाँ पर पॉइंट मिला है। अब हम तीसरी मेथड यूज़ करेंगे क्योंकि बहुत छोटा एरिया है और वो फिर आपको एग्जैक्ट बताएगा कि यहाँ पर पानी कहाँ पर है। जानते हैं इंजीनियर साहब से कि अब हम लोग कौन सी मेथड और किस तरीके से काम करने वाले हैं। तो सर आप क्या करेंगे?
अब हम सर इसको जो है मैनुअली।
पॉइंट पे हम पहुंचेंगे और पॉइंट पे जैसे ही हम पहुंचेंगे वैसे ही मशीन आपकी रोटेट होना स्टार्ट हो जाएगी। देखिए यहाँ पे देखिए कि यहाँ पर पानी आपको मिल गया है। यहाँ पर एक पॉइंट की हमने टेस्टिंग की, यहाँ पर पानी आपको मिलेगा।
अब हम इसका रिपोर्ट जनरेट
अब इसका हम रिपोर्ट जनरेट करेंगे और देखते हैं कि क्या रिपोर्ट बताती है, कितनी गहराई में यहाँ पर पानी है और कैसा पानी है। हाँ
हमने इसमें जो रोट अपना जो मैनुअली चेक किया है इसको, ये उसका रिपोर्ट है।
बिल्कुल सर। हाँ
इसमें ये जो दो लकीरें दिखा रहा है, ये जो फोर फोर पॉइंट है, ये जहाँ इसका मेन पॉइंट है उसका है।
पानी की। हम्म हम्म
इसमें इसने एक डेढ़ सौ मीटर पर सोर्स दिखा रहा है और एक दो सौ मीटर पर सोर्स बता रहा है ये।
बिल्कुल मिलेगा पानी, और पानी ठीक ठाक है, मतलब मिल जाएगा, काफ़ी पानी मिलेगा।
बिल्कुल, ये ये जो पानी का है हमने इसको चेक किया है इसमें, ये इसका ग्राफिक्स है।
हाँ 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 हाँ
ये इसमें इसका मेन एक्चुअल बता रहा है इसमें कि ये 100 से 150 मीटर पर एक पॉइंट ऑफ कर रहा है, एक 200 मीटर की रेंज पे कर रहा है, है ना।
हम्म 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 हम्म
देखिए ये सोर्स वन मिलेगा 127-28 मीटर पर, दूसरा सोर्स मिलेगा अपने को 200 मीटर, है ना।
मीटर पर, हाँ, लगभग 200 मीटर पे।
इसमें आपका जो है ये रॉक स्ट्रेंथ बता रहा है ये 50% है, मतलब जब हम बोरिंग कराएंगे तो बहुत ज़्यादा हार्डनेस नहीं होगी हमारे पास, है ना।
हम्म अच्छा, बिल्कुल बिल्कुल,
इसमें हमारा वाटर क्वांटम जो बता रहा है वो चौंतीस सौ एल एम पी बता रहा है, तकरीबन ये आप मान के चलिए डेढ़ इंच से ऊपर का पानी बता रहा है।
मतलब मिलेगा, ठीक है,
हाँ, इसमें थोड़ा इसमें न, जो टेन परसेंट का वेरिएशन है वो हो सकता है।
वो हो सकता है।
जैसे मैंने मीटर्स में बताया 127 मीटर हो सकता है वो 120 मीटर पे स्टार्ट हो जाए या वो 135 पे भी जा सकता है, वो इतना थोड़ा सा वेरिएशंस आते हैं उन, उन चीज़ों में।
हम्म हम्म हाँ बिल्कुल बिल्कुल आते हैं क्योंकि हम्म
लेकिन इसका जो आ, हमारे प्लॉटिंग के हिसाब से जो इसका छः फैक्टर्स को हम जो मिलाते हैं तो वो परफेक्ट बैठ रहा है।
बिल्कुल। तो सर पानी जैसे इसमें मीठा रहेगा, कैसा रहेगा, क्या बता रहा है?
इसमें तो सर यहाँ पर जो अभी हमने दूसरी जो रिपोर्ट्स निकाली है उससे तो यहाँ पर जो सैलिनिटी कम ही बता रहा है, पानी ठीक मिलेगा, मतलब उसमें इतना जो मोला या खारा बोलते हैं वैसा पानी नहीं है, क्योंकि इसकी सैलिनिटी यहाँ हम जब डेप्थ में जा रहे हैं तो वो पचास परसेंट से नीचे आ रही है।
हाँ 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 कम ही बता रहा है, मतलब ठीक मिलेगा, ठीक है, वो नहीं रहेगा, नीचे आ रहे
बाकी जगह हमने जब लीनियर से या रोटरी से चेक किया था तो उसका ओवरऑल जो व्यू आ रहा था वो सेवेंटी परसेंट तक जा रहा था उसमें।
सेवेंटी परसेंट तक जा रहा था, बिल्कुल। तो
अब इसमें अभी जो प्लाट के हिसाब से हमारा जो आ, एक गणित बैठता है कि आ, इसके जो छः पैरामीटर्स हैं उस पर ये सारी चीज़ें परफेक्ट बैठती हैं।
बिल्कुल यहाँ पर तो परफेक्ट मिला है आपको 200 फीट तक की रेंज तक, 10 प्लस या माइनस हो सकता है, क्योंकि यार सर देखो यहाँ पर मशीन है, मैंने पहले ही बताया 90 परसेंट की एक्यूरेसी है, बट आपको एक पता मोटा मोटा पता चल गया कि यार यहीं पे खुदवाना है आपको, सामने वाले को।
तो ये बिल्कुल। अब इसमें क्या है कि सर आपको आ, ऐसा क्या होता है कि कभी कभार हम जब करवाते हैं तो पानी आ, कहीं मिलता ही नहीं है, वो सिर्फ धूल ही धूल और ऐसी पोजीशन अभी तक इसका पूरा एक्सपीरियंस है, ऐसा कोई अभी तक एक्सपीरियंस देखने में नहीं आया।
बिल्कुल, हाँ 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 हाँ।
पानी कम ज़्यादा हो सकता है लेकिन आ, ना निकले ने ऐसा पोजीशन नहीं बन।
इसका इसके इसके लिए भी अपन एक अभी टेस्ट करेंगे। तो भाइयों यहाँ पे हमने टेस्टिंग कर ली हमारे प्लॉट पे। अब हम आपको दिखाते हैं, प्रत्यक्ष को प्रमाण की ज़रूरत नहीं होती है। एक यहाँ पर बोरिंग है और बोरिंग के पास चलते हैं जहाँ से पानी अभी निकल भी रहा है, बोरिंग दे रही है पानी, वहाँ पे चलते हैं और दिखाते हैं कि वहाँ पर मशीन किस तरीके से काम करती है। और अगर वहाँ पर मशीन प्रॉपर काम करती है तो आप समझ जाइए कि इसके बारे में जो हमने सुना था तो वो एग्जैक्ट वर्क करने वाली है। जैसे तो हम आ गए हैं यहाँ पर, आपको जैसे बोरिंग दिख रहा है, अब हम पॉइंट करेंगे। जैसे यहाँ पर देखिए पॉइंट नॉर्थ से कर लिया है, उसके बाद रोटेट किस तरीके से करती, किस दिशा में लेके जाती है वो हम देखते हैं।
देखिए यहाँ पे आपको डायरेक्शन देखो, यहाँ पे आ गई है डायरेक्शन। तो अब इस डायरेक्शन में आगे बढ़ेंगे, क्योंकि यहाँ पर, क्योंकि पहले जब यह बोरिंग हुई होगी तो किसी ने टेस्टिंग तो करवाई नहीं होगी, फिर भी देखो टेस्टिंग के हिसाब से हम आगे बढ़ रहे हैं। जो डायरेक्शन यहाँ पे दी है मशीन ने, आगे थोड़ा बढ़ रहे हैं। देखिए यहाँ पर किस डायरेक्शन में लेके जाती है हमको। अभी मशीन बिल्कुल रोटेट नहीं कर रही है, पॉइंट पानी पे पहुँचते हैं, देखते हैं क्या होता है, क्या करती है, क्या रोटेशन चालू होगा। हो गया भैया, हो गया। ये देखिए, प्रत्यक्ष को प्रमाण की कोई आवश्यकता नहीं होती है, प्रत्यक्ष तो प्रत्यक्ष होता है। और कितने फास्ट गति से आपको दिख रही है, घूमना पड़ेगा। देखो यहाँ पर आठों दिशाओं में, उसके बाद ही रिपोर्ट यहाँ पे जन को यहाँ पे हम सारी दिशाओं में घूम चुके हैं और पानी जहाँ होता है मशीन वहाँ घूमना स्टार्ट कर देती है। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे क्योंकि पहले से ही बोरिंग है, यही तो हम आपको दिखाना चाहते थे। प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं होना चाहिए। अब बस ये है कि गहराई में थोड़ा बहुत 10 फीट 20 फीट का डिफरेंस हो सकता है। कोई अगर ये 400 बताती है तो शायद 410 फटवाना पड़े, क्योंकि इतना एग्जैक्ट मशीन है। मशीन 390 भी हो सकती है, मशीन है, ह्यूमन नहीं है, क्योंकि ह्यूमन ही मशीन बनाता है। रिपोर्ट निकाल, जैसा कि हमको मालूम पड़ा कि यहाँ पर इस बोरिंग को 500 फीट तक खोदा गया है। अब यहाँ पे सर से पूछते हैं कि रिपोर्ट में सर क्या आया। सर क्या 500 फीट पे पानी है?
हाँ, इस पे पहला जो सोर्स मशीन बता रही है वो अपना 500 फीट के आसपास बता रही है।
हम्म हम्म बिल्कुल।
ये इसमें आ रहा है, ये ये डेढ़ सौ मीटर्स पर उन्होंने
इमेजेस हम डिस्प्ले पे भी शो कर देंगे।
ये डेढ़ सौ मीटर पर ये पहला सोर्स है 145 मीटर से लगाकर 205 मीटर में।
हम्म हम्म हम्म
तो पहला सोर्स जो 145 से एक सौ डेढ़ सौ है वो तकरीबन 500 फीट के आसपास जा रहा है।
अच्छा अच्छा, बिल्कुल
और अभी जिनसे बात हुआ वो भी बता रहे थे शायद 500 फीट इस
500 फीट जा रहा है, बिल्कुल बिल्कुल।
किया है इसको।
तो किसान भाइयों भाइयों बहनों, आज हमने इसकी टेस्टिंग की और आपको सब कुछ रिज़ल्ट एग्जैक्ट मिले। तो तो आज की हमारी टेस्टिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इनसे पूछते हैं इनका एड्रेस, किस तरीके से इनसे कांटेक्ट किया जाए और कांटेक्ट नंबर भी हम जान लेते हैं। तो सर किस तरीके से आपसे कांटेक्ट किया जा सकता है और कहाँ कहाँ पे आप ये सर्विसेज प्रोवाइड करते हो?
मैं वैसे पूरे ऑल ओवर एमपी में चेकिंग कर सकते हैं, इसका कोई दिक्कत नहीं है उसमें। और मैं वैसे प्रॉपरली उज्जैन से का रहने वाला हूँ।
हम्म।
और उज्जैन से हम लोग, मेरा मोबाइल नंबर है nine eight two seven six three seven eight four nine, उस पर आप कभी भी कॉल कर सकते हैं। और जाने में कहीं पे भी जा सकते हैं, बस डिस्टेंस और कितना वक्त लगेगा उस हिसाब से चार्जेस डिसाइड करते हैं।
सर थोड़ा चार्जेस के बारे में भी आप बता दें तो ज़्यादा अच्छा होगा मोटा मोटी।
देखिए मोटा मोटा हम जो लोकल में उज्जैन की रेंज में जो है हम साढ़े तीन हज़ार रुपया इसका चार्ज करते हैं।
बिल्कुल।
उज्जैन से पचास किलोमीटर के बाहर जाने पे हम इसमें कम से कम पंद्रह सौ रुपया अपना जो है एक्स्ट्रा जो है जाने आने का खर्च और जोड़ते हैं।
बिल्कुल। हाँ।
जितना फिर पचास से दो, डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ किलोमीटर जैसा रेंज बढ़ता है फिर उस हिसाब से उसका बढ़ता चला जाता है
पंद्रह पंद्रह सौ रुपये बढ़ते जाएंगे।
तो यहाँ पर इंदौर में और इनके एक डीलर हैं, उनसे भी बात कर लेते हैं।
उसमें।
यहाँ पे भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। सर अपना भी आप एड्रेस और वो बता दीजिए कॉन्टैक्ट नंबर।
इंदौर में जानकारी के लिए श्रीनाथ जी एग्री ट्रेडर्स, जो कि छोटा बांगड़दा रोड पर है, जो इसको लक्ष्मी नगर मंडी रोड भी कहते हैं, वहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें सुविधाएं उपलब्ध हो जाएगी और अधिक जानकारी भी अगर चाहें तो मिल जाएगी इसकी।